नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Exam Guru Tips and Tricks में। तो आपके लिए रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा के दृष्टिकोण से गणित के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ गया हूं, ठीक है। जो भी ग्रुप डी के लिए सीरियस है इस वीडियो को अंत तक देखना, जो सीरियस नहीं है उसको तो मैं वैसे भी नहीं रोक पाऊंगा, ठीक है। तो बिना किसी वक्त गमाए आइए आपके लिए 25 क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट आपके सामने आने वाले हैं, राइट। तो शुरू करते हैं, ठीक है। तो आइए, पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर क्या रहा। एक अभ्यर्थी 20% अंक प्राप्त कर 35 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, जबकि दूसरा अभ्यर्थी 50% अंक प्राप्त करता है जो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से 32 अधिक है। तो परीक्षा पूर्णांक मतलब total marks of the examination क्या है, मतलब 100% क्या है। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? 20% अंक प्राप्त करके अनुत्तीर्ण हो जाता है 35 नंबरों से, 20% उसने स्कोर किया और 35 नंबर शॉर्ट हो गया पास होने से, मतलब अगर वो 35 नंबर और लाता तो पास हो जाता। सेम फैशन में, सेम तरीके से 20% उसने, सॉरी 50% उसने अंक प्राप्त किए और वो पासिंग नंबर से, पासिंग नंबर से 32 नंबर ज्यादा ले आया, मतलब अगर मैं माइनस बत्तीस कर दूं तो ये दोनों क्राइटेरिया किसके हो गए, pass. Pass is equal to pass, right. तो पास पता चल जाएगा। आइए देखते हैं। तो यहां क्या हो गया, minus thirty percent is equal to minus sixty seven. तो माइनस माइनस कैंसिल, थर्टी परसेंट बराबर कितना हो गया, सिक्सटी सेवन, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, पूर्णांक क्या बताया गया है, ठीक है, पूर्णांक क्या बताया गया है, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट पूर्णांक, हंड्रेड परसेंट पूर्णांक which is equal to sixty seven by thirty multiply by hundred, शून्य से शून्य गया, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी बटे तीन, ये क्या हुआ, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी बटे तीन, ये हुए टोटल मार्क्स, ऑप्शन नंबर सी, समझ गए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। राम की उम्र उसकी बेटी की उम्र वर्तमान उम्र से दुगनी है। यदि बेटी की वर्तमान उम्र 20 साल है तो राम की उम्र कितने साल पहले अपनी बेटी की तीन गुनी थी। देखिए ये राम है और इसकी ये डॉटर है, ठीक है। अभी क्या है, दुगने हैं, मतलब अगर डॉटर 1 हुआ तो राम क्या है, 2 है, ठीक है। यदि बेटी की वर्तमान आयु 20 साल है, बेटी की वर्तमान आयु 20 साल है, ठीक है, तो राम की कितनी हो जाएगी, 40 हो जाएगी, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, तो राम की उम्र कितने साल पहले अपनी बेटी की 3 गुनी थी? ऑप्शन पकड़ना, 12 साल है क्या, तो देखो कितना हो जाएगा, 12 साल मतलब ये 28 और ये 8 नहीं। लास्ट ऑप्शन देखो, ऑप्शन को सब देख लोगे तो आराम से बन जाएगा। 10 साल है मतलब 40 से 10 30 और 20 से 10 कम मतलब 10, 3 गुना हो गया। कौन सा ऑप्शन हो गया? ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन पकड़ के चलो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। 42 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गाड़ी चलते हुए एक व्यक्ति 2 मिनट पहले ऑफिस पहुंच जाता है, जबकि वह 36 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गाड़ी चलते हुए 5 मिनट देरी से पहुंचता है, ठीक है। वह कितनी दूरी कर, तय करता है? वन सेकेंड। तो क्या बोल रहा है, 42 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से अगर वो ट्रेवल करता है तो वो ऑफिस 2 मिनट पहले पहुंच जाता है, और अगर वो 36 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ट्रेवल करता है तो जो लगने वाला समय है उससे 5 मिनट, जो 5 मिनट देरी पहुंचता है। अंडरस्टूड? किलोमीटर पूछ रहा है। अब मुझे एक बात बताओ, दोनों ही कंडीशन में क्या सेम है? डिस्टेंस, दूरी सेम है, तो दूरी बराबर दूरी बराबर दूरी, is it? दूरी बराबर दूरी। पहले वाले कंडीशन में लेट से अगर उसको, अगर वो क्या बोले मतलब नॉर्मल स्पीड से चलता, नॉर्मल किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलता, तो उसको लेट से एक्स, उसको से लेट से एक्स मिनट लगता। इसका मतलब 42 से अगर वो चलेगा, आर you getting guys, बयालीस किलोमीटर प्रति घंटे से अगर वो चलेगा तो 2 मिनट पहले पहुंच जाता, मतलब एक्स माइनस टू से अगर चलता तो उसको सही समय लगता। दूरी बराबर दूरी, दूरी बराबर दूरी। दूसरे वाले कंडीशन में 36 एक्स प्लस 5, क्यों 5 मिनट वो देरी पहुंचता है ना। अंडरस्टूड? तो आइए इसको सॉल्व किया जाए। अच्छा, यहां जो एक्स है ये मिनट में है, याद रखना। यहां क्यों? क्योंकि ये मिनट्स में है। अभी इसको जब सॉल्व करेंगे एट दी एंड हम इसको आवर में कन्वर्ट करेंगे, है ना। आइए, क्योंकि यहाँ पे किलोमीटर में पूछा है और यह स्पीड किलोमीटर पर आवर में है, है ना। तो यहाँ forty two kilo, forty two x minus eighty four is equal to thirty six x plus तीस और एक सौ अस्सी, ठीक है। सो ये कितना हो गया, 4 और दो छह, six x is equal to plus किया तो टू सिक्सटी फोर, तो एक्स इज इक्वल टू 4 और 2 तो 44, है ना। तो क्या हो गया, 44 हो गया। अगर x 44 हो गया, अगर x 44 हो गया, लेकिन ये क्या है, मिनट है। ये क्या है गाइस, ये मिनट्स है ना, 44 मिनट्स है। क्या पूछा है, टोटल किलोमीटर। आइए x की वैल्यू इसमें पुट कर देते, किसी में भी एक में पुट कर दो, तो 42 मल्टीप्लाई बाय 44 से 2 गया तो 42, लेकिन बटे 60 क्यों किया, क्योंकि ये मिनट में था, आवर्स में कन्वर्ट कर दिया। Are you getting guys, are you getting? When you solve you will get your answer 29.4 kilometre. Understood? Which option? Option number A. ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन किया जाए।
एक दूध का कंटेनर तीन बटे पांच भरा है, एक दूध का कंटेनर तीन बटे पांच भरा है, जबकि इससे 20 लीटर दूध निकाला जाता है तो यह बारह, सात बटे बारह भरा होगा। ठीक है, कंटेनर की क्षमता क्या है? क्वेश्चन ध्यान से समझो। एक दूध का कंटेनर है जो कि तीन बटे पांच भरा हुआ है, इससे 20 लीटर्स मैंने दूध निकाल लिया, तो अभी क्या कितना बचा हुआ है? अभी कितना बचा हुआ है? सात बटे बारह बचा हुआ है। इसका मतलब तीन बटे पांच और सात बटे बारह, अगर मैं इनका एलसीएम ले लूं, let's say साठ, let's say साठ लीटर उसमें था, let's say क्या था, साठ लीटर उस कंटेनर में दूध था, क्षमता था। देखिए ना कंपैरिजन से कैसे करना है। Let's say साठ था, तीन बटे पांच भरा हुआ था, मतलब भरा कितना हुआ था, पांच की वैल्यू अगर बारह हुआ, मतलब, अ, पांच की वैल्यू अगर साठ हुआ तो बारह, तो मतलब छत्तीस भरा हुआ था। कितना भरा हुआ था? छत्तीस भरा हुआ था। समझ गया कैसे किया? अब बोल रहा बीस लीटर दूध निकाला जाता है तो सात बटे बारह भरा होता है, सात बटे बारह भरा होता है मतलब पांच पैंतीस, ठीक है। क्यों इसको इससे कंपैरिजन किया, फाइव टाइम्स फाइव सेवन से थर्टी फाइव, ठीक है, मतलब एक घटाया, नियम के मतलब इसके कंपैरिजन के हिसाब से एक घटाया, लेकिन असली में कितना घटा, बीस लीटर घटा, बीस लीटर दूध घटा। Are you getting guys? बीस लीटर दूध घटा। कंटेनर की क्षमता हमने क्या माना था, साठ, तो साठ को मल्टीप्लाई कर दो, जब एक की वैल्यू बीस है तो साठ की वैल्यू बीस से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना होगा, बारह, दो शून्य और लग जाएंगे तो बारह सौ लीटर हो जाएगा। समझ गए कैसे लिया, एलसीएम से लिया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। रवि एक स्थान से दूसरे स्थान पहले बस, फिर रिक्शा और अंत में पैदल चलकर पहुंचता है। वह बस 7.9 दूरी, वह बस से सेवन पॉइंट, बस से 7.9 दूरी को तय करता है और बाकी यात्रा की दो बटे पांच पैदल यात्रा करता है। रवि रिक्शा छूट गया यहां पर, वही पूछा गया रवि ने रिक्शा से कितनी दूर की यात्रा की। अंडरस्टूड? रवि है एक इंसान, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, तो पहले वो बस से, फिर रिक्शा से, फिर पैदल, तीन मोड है, बस, रिक्शा और पैदल, तीन मोड से वो ट्रेवल करता है। बस का बोल दिया गया है, फिर लेफ्ट का बाकी बचे हुए का, बस से जितना कर दिया उसका लेफ्ट का दो बटे पांच पैदल करता है, तो उसका जो रेस्ट होगा वो कौन पैदल करेगा। तो आइए देख लेते हैं। तो उसमें तीन चीज दी गई, दो चीज दी गई है, सेवन बाई नाइन और दो बाई पंद्रह। इनका एलसीएम ले लो पैंतालीस। इसका मतलब बस है, बस है, रिक्शा है, रिक्शा है, ठीक है, और क्या है, पैदल है, ठीक है, पैदल है, ठीक, तीन है। अब देखो लेट से मैंने मान लिया 45, एलसीएम ले लिया 45, तो बस से कितना ट्रेवल करेगा देखो, नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो 35 उसने बस से ट्रेवल कर लिया। बस से उसने कितना ट्रेवल किया, 35 ट्रेवल कर लिया। अब रिक्शा से देखो, अब क्या बोला है, करता है बाकी यात्रा का, बाकी यात्रा का बाकी कितना है बताओ, कितना है बताओ, अरे बताओ तो, 10 है ना, 10 है ना, तो 10 का दो बटे पांच, मतलब इसका दो बटे पांच मतलब तीन छह, समझ गए, छह। अभी देखो कितना हो गया ये ट्रेवल, कितना हो गया ये ट्रेवल, 41 हो गया। 45 करना था तो कितना बचा, 4, तो पैदल कितना करेगा, सॉरी रिक्शा से कितना करेगा, ये पैदल का हो गया, रिक्शा से कितना करेगा, चार बटे पैंतालीस। समझ गए, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, option number B. Are you getting guys? Next question आइए। One by three root three plus two का विभाजक का परिमेयकरण करिए, रैशनलाइजेशन करना है तो रैशनलाइजेशन करने से करने के लिए क्या करना पड़ेगा, थ्री प्लस टू किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, three root three minus two divided by three root three root three minus two. ऊपर क्या आ जाएगा, three root three minus two, plus वाले सारे काट दो, ये गया, ये गया, ये बचा है और ये बचा है, तो आइए देखते हैं, डिवाइडेड बाई नीचे ए प्लस बी है multiply by A minus B है, तो क्या हो जाएगा, A square minus B square. Three root three का होल स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर चार, तो यहां क्या हो गया, root three root three three हो गया, थ्री थ्री से नाइन हो गया, तो twenty seven minus four which is equal to twenty three. नीचे ट्वेंटी थ्री वाला ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा right answer. Right, next question के लिए बढ़ते हैं। ये शरद ने नौ सौ रुपए में दो बैग खरीदे। कितने बैग खरीदे, दो बैग खरीदे नौ सौ रुपए में। उसने एक को पच्चीस परसेंट लाभ और दूसरे को पच्चीस परसेंट हानि पर बेच दिया। ठीक है, उसने पच्चीस परसेंट लाभ पर पहला और दूसरे को पच्चीस परसेंट लॉस पर बेच दिया, ध्यान रखना। यदि दोनों बैग का विक्रय मूल्य समान हो, यदि दोनों बैग का विक्रय मूल्य समान हो, वेरी इंपॉर्टेंट, तो दोनों बैगों का क्रय मूल्य ज्ञात करिए। पच्चीस परसेंट का लाभ है, पच्चीस परसेंट का लॉस है, पच्चीस परसेंट का अगर प्रॉफिट है तो क्या होता है गाइस, चार से पांच हो जाना, और पच्चीस परसेंट का लॉस हो रहा है, पच्चीस परसेंट का लॉस हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, चार से तीन हो जाना। अगर ये क्या हुआ कॉस्ट प्राइस और ये हुआ सेलिंग प्राइस, एसपी सीपी, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य, दोनों ही केस में विक्रय मूल्य क्या है, डिफरेंट, सेम है, समान है। तो आइए समान कर देते हैं, यहां तीन है और यहां पांच है, समान कर दो, इसको मल्टीप्लाई बाय थ्री कर दो, इसको मल्टीप्लाई बाय फाइव कर दो, तो क्या हो गया, तीन चार बारह, और यहां क्या हो गया पंद्रह, और यहां बीस, और यहां क्या हो गया पंद्रह, दोनों ही कंडीशन में सेम हो गया। अरे हो गया कि नहीं हो गया? इसका मतलब ये जो टोटल है, ये जो क्या है टोटल है, मतलब बारह और बीस, बारह प्लस बीस कितना होता है बत्तीस, ये किसकी वैल्यू होगी नौ सौ की। क्यों, दो बैग को खरीदा, अरे हाँ कि ना, अरे हाँ कि ना, मुझे बता दो। हम्म, इसका मतलब जरा गौर फरमाइए, जरा बिल्कुल गौर फरमाइए, ये कितने का मल्टीपल हुआ, डिवाइड करेंगे सो it will be twenty eight point one two five, 28.125। इसका मतलब एक बैग की कीमत, ये 12 वाले की कीमत कितनी होगी, मल्टीप्लाई बाई 28.125 कर दो, है ना। Are you getting guys? तो 337.5, 337.5 एक ही ऑप्शन है, लगा दो इसको आंसर। और दूसरा निकालने के लिए बीस इंटू बीस इंटू twenty eight point one two five कर देना, तो you will get 562.5। अरे हाँ कि ना, कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में आइए। यदि दो पूर्णांकों का बहु, अ, वर्गमूल का योग इतना है, यदि दो पूर्णांकों के वर्गमूल का योग इतना है तो पूर्णांकों के वर्गों का योग, वर्गों का, आइए सबसे पहले वर्ग निकाल लेते हैं, फिर, अ, सॉरी पूर्णांकों के वर्गों का योग, अच्छा <clears throat> ठीक है। आइए, तो आपको एक पता है, एक फॉर्मेट होता है a plus two root b, is it? अरे हाँ कि ना। और let's say <clears throat> जो है ये इस वाले पैटर्न में जमाना है, इस वाले पैटर्न में जमाना है। इसका मतलब यहां 8 के जगह पे क्या होना चाहिए था, यहां 8 के जगह में क्या होना चाहिए था, 2। इसका मतलब यहां लिख सकता हूं टू इंटू फोर, और इस 4 को जब अंदर इंट्रोड्यूस कराऊंगा तो यहां क्या हो जाएगा, 16 अंदर चला जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा, 16 चला जाएगा। अरे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ। तो क्या हो जाएगा, अ, पांच इंटू सोलह, हाँ कि ना। तो ये किस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा, अठारह प्लस टू और यह तीस अस्सी। अरे हाँ कि ना बताओ मुझे। और इसका, इसका पूर्णांक का क्या होगा, इसको किस फॉर्म में तोड़ना है, ऐसे फॉर्म में तोड़ना है जिससे अगर मैं प्लस करूं आठ प्लस दस तो अठारह आ जाए, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं तो अस्सी आ जाए। ऐसे में तोड़ना था, बस हो गया, टूट गया। तो वो दोनों क्या आ गए, 8 और 10, और इनके वर्गों का स्कोर पूछा है, वर्गों का सम पूछा है, बस हो गया sixty four plus hundred which is equal to one hundred and sixty four. Which option? Option number C. Next question आइए देखते हैं, बेहतरीन क्वेश्चन है, जरा देखिए ध्यान से। Three x square plus two a x plus four b को जब एक्स प्लस थ्री से विभाजित किया जाता है तो 15 शेष आता है, और two x square plus three b x plus five a को जब एक्स माइनस थ्री से विभाजित किया जाता है तो 65 शेष बचता है। ए प्लस बी का मान क्या है? पहले वाले कंडीशन में एक्सप्रेशन ये है, एक्स प्लस थ्री से उसको विभाजित किया तो इतना शेष आ रहा है। इसका मतलब अगर मैं x plus three is equal to zero करूं और x की वैल्यू माइनस थ्री आएगी, अगर x की वैल्यू यहां पे माइनस थ्री रखूं तो शेष is equal to क्या जाएगा, 15 आ जाएगा। इसका मतलब अगर मैं पहले वाली कंडीशन में पहला वाला एक्सप्रेशन क्या है, two x square plus three x square plus two a x plus four b, इसमें मैं क्या रख रहा हूं, ये बराबर, ये बराबर 15 कब होगा, जब when When x is equal to minus three put करूंगा, अरे हाँ कि ना, आइए पुट करते हैं। तो माइनस थ्री का square nine, nine into twenty seven, twenty seven plus यहाँ क्या हो गया, यहाँ तो माइनस हो जाएगा, ए ए ए एक्स है माइनस, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ तीन दुगुनी छह, minus six A plus four B is equal to how much, fifteen, is equal to how much, fifteen. तो यहां देखो क्या हो गया, minus six A plus four B is equal to इस तरफ पहुंचाया तो कितना हो गया ये माइनस बारह। तो एक काम करते हैं, six A minus four B is equal to बारह, ठीक है। इसको और, अ, सिंप्लीफाई करते हैं तो three A minus two B is equal to six, ये आ गया इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, दूसरा क्या बोला है, two x square plus three b x plus five a is equal to sixty five कब होगा, is equal to sixty five कब होगा, when, when x is equal to यहाँ माइनस थ्री है तो ये क्या हो जाएगा, x is equal to three put करने पे। आइए पुट करते हैं, तो nine, nine into eighteen, eighteen plus, आ, ये हो गया कितना, तीन, तीन, थ्री थ्री ज़ा nine, nine b right plus five a is equal to sixty five. Okay, पहुंचाया इस तरफ, nine b plus five a is equal to, अरे आर यू गेटिंग गाइस, समझ में आ रहा है ना, ध्यान से, ध्यान से देखो। <clears throat> तो अठारह और ये कितना हो गया, फोर्टी सेवन हो गया। आइए इसको सजाते हैं, five a plus nine b, this is nine, okay, is equal to forty seven. This is equation number two. Equation number one और इक्वेशन नंबर टू को कंपेयर करा दो तो you will get A and B, दोनों का सम कर देना, आंसर आ जाएगा। देखो three a minus two b is equal to six पहला इक्वेशन है, five a plus nine b is equal to forty seven. चलिए मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देते हैं, इसको मल्टीप्लाई बाय फाइव कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा, तीन पचा पंद्रह ए माइनस दस बी और इज इक्वल टू तीस, ठीक है। दूसरे वाले में देखिए तीन पचा पंद्रह ए प्लस सत्ताईस बी इज इक्वल टू कितना हो गया ये, आ, तीन चारी, आ, कितना हो गया एक सौ बीस, एक सौ बीस और इक्कीस मतलब one forty one, okay one forty, one forty one, ठीक है। यहां माइनस हो गया, यहां माइनस हो गया और यहां माइनस हो गया, इससे ये गया, ये कितना हुआ माइनस थर्टी सेवन, यहां लिखते हैं minus thirty seven b is equal to, यहां कितना हो गया तीस घटाया एक सौ ग्यारह, माइनस एक सौ ग्यारह, माइनस से माइनस गया, बी इज इक्वल टू कितना आ गया तीन, तीन त्रिक के नौ, तीन सौ इक्कीस, ठीक है थ्री, बी आ गया कितना थ्री, बी कितना आ गया थ्री आ गया। किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, इस वाले इक्वेशन में पुट कर दो, तो बी अगर थ्री है तो three a is equal to थ्री थ्री जा, ए, थ्री, ए, थ्री टू जा सिक्स, तो minus six is equal to six, three A is equal to बारह और A is equal to four. A four है और बी तीन है, तो दोनों को जोड़ दो, A plus B, A plus B कितना हो गया, सात हो गया। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, अगर x प्लस वाई तीन है, x my x into y दो है, और अगर x y से छोटा है तो पूछ रहा है x cube minus y cube का मान ज्ञात कीजिए। यहां पे वैल्यू पुट कर दो। देखो कंडीशन क्या बोली है, एक्स वाई से छोटा होना चाहिए। इसका मतलब अगर मैं इसको वन दे दूं, इसको दो दे दूं, एक प्लस दो तीन हो गया, कंडीशन सेटिस्फाई, और वन इंटू टू टू हो गया, कंडीशन सेटिस्फाई, बस पुट कर दो। सो वन का क्यूब मतलब वन माइनस टू का क्यूब मतलब आठ, तो कितना हो गया माइनस सात। कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी, बस पुट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, पाई ग्राफ वर्ष 2017 में विभिन्न मोबाइल कंपनियों द्वारा की गई कुल बिक्री का प्रतिनिधित्व करता है। यदि वर्ष 2017 में कुल बिक्री रुपए 5000 करोड़ है तो एप्पल कंपनी द्वारा की गई बिक्री कितनी है? टोटल 5000 करोड़ है, एप्पल द्वारा देखो कितना किया गया 18, इसका मतलब पांच इंटू अठारह कितना होता है, नौ होता है, नब्बे होता है। ऑप्शन नंबर सी लगा दो आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, रंजीत और रोहन के बीच कुल 210 गेंदों में दो, 210 गेंदों को इस प्रकार बांटा जाना है कि रंजीत को रोहन से 56 छप्पन गेंद अधिक प्राप्त हो। विभाजन के बाद रंजीत को प्राप्त होने वाली गेंदों की संख्या का रोहन के प्राप्त होने वाली गेंदों की संख्या का अनुपात क्या होगा? क्वेश्चन समझ गए? दो इंसान हैं, रंजीत, रंजीत और रोहन, रंजीत और रोहन, ठीक है, इनके बीच में 210 गेंद बांटनी है। कितनी? 210 गेंदें बांटनी है। रंजीत को रोहन से 56 गेंद अधिक मिली। Let's say Rohan को x मिली तो उसको कितनी मिलेगी? X plus fifty six, ठीक है, अरे ठीक है। और इन दोनों का ही, इन दोनों का ही जो सम है वो किसके बराबर होगा? 210 के बराबर। मतलब x plus fifty six plus x is equal to 210। इसका मतलब 2x plus fifty six is equal to 210। इसका मतलब 2x बराबर, अरे समझ रहे हो ना, सो 2x बराबर जरा बताओ कितना हो जाएगा, <clears throat> दो सौ, दो सौ दस माइनस छप्पन मतलब कितना, आ, एक सौ one fifty, आ, four, one fifty four, तो x is equal to seventy seven. अरे हाँ कि ना, इसका मतलब रोहन को कितना मिला 77 और रंजीत को कितना मिला 77 प्लस 56, मतलब 77 56 133। बस इन दोनों को सिंप्लीफाई करना, 7 से किया तो 11 बार, 7 से किया तो 19 बार। नाइनटीन इज टू इलेवन है कि किसी ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर डी देखिए, option number D nineteen is to eleven है। समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, 6 घंटे एक दिन का कितना प्रतिशत है? टोटल 24 घंटे, एक बटे चार मतलब 25%। नेक्स्ट, हल कीजिए, यहाँ स्क्वायर होगा, हल कीजिए फाइव प्लस ब्रैकेट में, सेकंड ब्रैकेट में जो है two multiply by first bracket five square plus three और फिर ब्रैकेट क्लोज, फिर ब्रैकेट क्लोज, फिर माइनस एट्टी फोर। तो पहले फर्स्ट ब्रैकेट का काम होगा, तो पच्चीस प्लस तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस इंटू दो, फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स, ठीक है ना। ओके करते हैं इसको, पच्चीस ये अट्ठाईस, अट्ठाईस इंटू दो तो कितना हो गया fifty six, fifty six plus five मतलब सिक्सटी वन और माइनस यहाँ क्या है एट्टी फोर है, तो कितना हो गया ये बताओ, तीन, तीन वाला ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन नंबर सी, तेईस माइनस तेईस। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। दो संख्याओं का गुणनफल कितना दिया गया है, दो संख्याओं का गुणनफल 0.432 है, इनमें से एक ये है तो दूसरी संख्या क्या होगी, मतलब x इंटू वाई जो है वो कितना दिया गया है 0.432, एक दे दिया गया है 1.6, दूसरा पूछ रहे हैं तो दूसरा 0.432 बटे क्या 1.6 which is equal to 0.27। कौन सा option, option number A. Next question आइए, एक समुच्चय में चार संख्याएं हैं, एक समुच्चय में चार संख्याएं हैं, इनमें से तीन सबसे छोटी संख्याओं का मध्य 19 है और तीन सबसे बड़ी संख्याओं का मध्य 21 है। आंकड़ों का समुच्चय का पारस, ठीक है, मतलब रेंज पूछ रहे हैं, मतलब higher limit minus lower limit. Let's say चार संख्या हैं ए बी सी और डी, इसका मतलब A plus B plus C plus D जो टोटल अमाउंट होगा वो 19 इंटू नाइनटीन इंटू फोर हो। अच्छा नहीं, अभी इनका तीन बोला गया है ना, तीन सबसे छोटी। अच्छा let's say A plus B plus C छोटी और डी सबसे बड़ी है, ए सबसे छोटी है, ठीक है। तो A plus B plus C जो है 19, 19 into three which is equal to 57, ठीक है। और क्या बोला गया है, <clears throat> और क्या बोला गया जरा देखिए, बोला गया है कि तीन सबसे बड़ी संख्या, तो तीन सबसे बड़ी संख्या क्या होगा, B plus C plus D, B plus C plus D, इनका क्या होगा 21 मल्टीप्लाई बाई 3 मतलब 63। चलिए इन दोनों को माइनस करिए तो, तो देखिए बी और सी, बी और सी कट जाएंगे तो ए माइनस डी कितना आ जाएगा गाइस, माइनस छह। इसका उल्टा होगा क्या रेंज, क्योंकि बड़े से छोटा, तो डी माइनस ए छह बराबर आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर, तो रेंज कितना हो जाएगा छह। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, निम्न सारणी को हल करिए। तो देखिए यहाँ क्या हो गया, यहाँ दस हो गया, माइनस दस, यहाँ पर क्या है डिवाइड है, तो चार इंटू बारह, तो यहाँ क्या हो जाएगा बारह, सॉरी चार इंटू तीन बारह, बारह से गया दस मतलब दो, दो प्लस दस मतलब हो गया बारह, बारह दुगुनी चौबीस, माइनस चौबीस, और यहाँ कितना हो गया ये, ये कितना हो गया ये सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर से सॉरी 62 से 62 से कितना गया, 24 गया, मतलब 38। कौन सा option, option number B. Okay, next question आइए, जरा ध्यान से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। <clears throat> एक बड़े त्रिभुज की तीन शीर्षों से तीन छोटी त्रिभुज इस प्रकार अंकित किए जाते हैं कि प्रत्येक छोटे त्रिभुज की प्रत्येक भुजा उनकी आसन्न बड़े त्रिभुज की भुजा से दो बटे पांच है। ठीक है, छोटे तीन, तीन छोटे त्रिभुज की कुल क्षेत्रफल से बड़े त्रिभुज की शेष भाग का क्षेत्रफल का अनुपात क्या है। अगर मैं बोलूं कि बड़ा वाला जो त्रिभुज है, जो बड़ा त्रिभुज है, ठीक है, वो है उसकी साइड है let's say five, five x, उसकी है फाइव एक्स, और छोटा वाला क्या होगा फिर टू एक्स हो जाएगा। अरे हाँ कि ना, ये अगर बड़ा है फाइव एक्स तो छोटा वाला क्या हो जाएगा टू एक्स। अरे समझ गए, तो आओ देखते हैं। इसका मतलब, इसका अर्थ क्या हो गया कि इसका एरिया, इसका area root three by four A square मतलब ट्वेंटी फाइव का twenty five, sorry, twenty five x square हो जाएगा, A square twenty five x square हो गया, जिसका कंपैरिजन क्या करना है तीन छोटे त्रिभुजों से। एक छोटे का साइज कितना है टू एक्स है, उसकी साइड का ना, तो इसका मतलब रूट थ्री बाई फोर, लेकिन तीन है मल्टीप्लाई बाई तीन कर दो, ए स्क्वायर मतलब four x square. Okay, root three by four, root three by four cancel out, x square x square cancel out, तो क्या हो गया पच्चीस इस टू बारह हो गया। अच्छा, किस किस का रिलेशन पूछा उनकी, आ, कैसे पूछा, तीन छोटे का कुल क्षेत्रफल के बड़े, अच्छा इसका उल्टा पूछा ना, बारह इस टू पच्चीस। लेकिन यहां पर देखो बड़े त्रिभुज के शेष भाग बारह हो चुका है, पच्चीस में से बचा कितना है तेरह, तो क्या हो जाएगा बारह इस टू तेरह। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 5.035 प्लस 50.35 प्लस 503.50 माइनस 20.60 का मान क्या होगा। तो देखिए इसको जो है जमा लीजिए बस, और कुछ काम नहीं है। और क्या होगा 50.35 और क्या होगा 5.035 शून्य शून्य, ठीक है। बस सबसे पहले इनको जोड़ लीजिए, पांच हो गया, यहां हो गया आठ, यहां आठ हो गया, और यहां क्या हो गया, यहां आठ हो गया, यहां पांच और यहां पांच, मतलब 558, 558 से 20 जाएगा। अच्छा यहां पर चलिए इसको कर ही लेते हैं, 20.60, एक और जीरो लगा दो तो पांच, यहां आठ, यहां दो, 285, 285 और यहां 10 का मतलब ऑप्शन नंबर डी, 20 का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। 36 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती ट्रेन ए एक प्लेटफॉर्म को 80 सेकंड में पार करती है। 36 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती ट्रेन ए एक प्लेटफॉर्म को 80 सेकंड में पार करती है।
वही ट्रेन विपरीत दिशा में 18 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलते एक व्यक्ति को पार करने में 24 सेकंड का समय लेती है। प्लेटफॉर्म की लंबाई ज्ञात करिए। देखिए यहां एक आदमी है जो इस डायरेक्शन में चल रहा है, यहां एक ट्रेन है जो इस डायरेक्शन में चल रहा है। किस डायरेक्शन में? इस डायरेक्शन में। ट्रेन की जो स्पीड है वो है 36 किलोमीटर पर आवर, और यहां पर जो आदमी की स्पी-, स्पीड है, ठीक है, वही ट्रेन, वही ट्रेन एक स्पीड है एक व्यक्ति की, वो कितनी है? 18 किलोमीटर प्रति घंटा। पहले वाले केस में क्या कहा गया है कि वो 36 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलता है और एक प्लेटफॉर्म को 60-80 सेकंड में पार कर देता है। और दूसरे वाले कंडीशन में क्या बोला है कि 18 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है, विपरीत दिशा से एक आदमी है, एक व्यक्ति है, उसको ये ट्रेन 24 सेकंड में पार कर जाती है। आप मुझे एक बात बताओ, यहां से मैं क्या निकाल सकता हूं? यहां से, यहां से मैं ट्रेन का डिस्टेंस निकाल सकता हूं कि हाँ कि ना, है ना? डिस्टेंस निकाल सकता हूं कि नहीं निकाल सकता हूं? मुझे एक बात बताओ, अगर मैंने यहां से डिस्टेंस निकाल लिया और उस डिस्टेंस को मैंने प्लेटफॉर्म को माना let's say x, तो उस डिस्टेंस को प्लस एक्स डिवाइडेड बाई, अगर मैं स्पीड करूंगा तो इस, इस टाइम के बराबर 80 के बराबर होगा वो, हाँ कि ना? फिर मैं वहां से प्लेटफॉर्म की लेंथ निकाल सकता हूं। समझ गया क्वेश्चन? देखो इनकी रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाएगी, 36 प्लस 18, 36 प्लस 18, ठीक है। अरे समझ में आ रहा है? तो कितना होता है? 54 किलोमीटर प्रति घंटा। और 54 किलोमीटर प्रति घंटे को मैं काम करता हूं, इसमें मीटर मीटर में दिए गए हैं, तो इसको जो है मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किया जाए तो चौवन मल्टीप्लाई बाई पांच बटे अठारह, ठीक है, ये क्या हो गया, ये, अ, तीन पंद्रह, ठीक है, तो 15 क्या आ गया, 15 सेकंड आ गया, ठीक है। और, और देखो यहां पर बोला है, सॉरी पंद्रह मीटर, पंद्रह मीटर पर सेकंड आ गया, 15 मीटर पर सेकंड आ गया स्पीड। और क्या बोला है कि इस व्यक्ति को पार करने में कितना टाइम लगा, 24 सेकंड लगा। इसका मतलब टोटल डिस्टेंस 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड से 24 सेकंड में पार किया, इसका मतलब total distance of the total, total distance, या फिर बोलो distance of train, total distance of train जो है वो कितना हो गया, 15 मल्टीप्लाई बाई 24, है ना, तो कितना हो गया 300 और 4, 300 और 300 और, अ, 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 300 और, अ, साठ, इसका मतलब तीन सौ साठ, तीन सौ साठ मीटर हो गया। किसकी लेंथ? ट्रेन की लेंथ। अरे समझ गए। अब मुझे एक बात बताओ, 360 अगर ट्रेन की लेंथ हो गई है, उसमें प्लेटफॉर्म का अगर मैं लेंथ जोड़ दूं, अगर उसमें मैं प्लेटफॉर्म का लेंथ जोड़ दूं तो पूरे ट्रेन को पार होने में कितना ट्रेन, कितना समय लगा? 80। अरे समझ गए। इसका मतलब 360 में अगर मैं 360 में अगर मैं x जोड़ देता हूं, ठीक है, डिस्टेंस, ठीक है, ये किसके बराबर होगा? 80 सेकंड के। लेकिन ये क्या हो गया, ये डिस्टेंस अपॉन ये स्पीड है, distance upon time is equal to, distance upon speed is equal to time. तो स्पीड देखो, स्पीड देखो कितना है, <clears throat> 36 है, 36 किलोमीटर प्रति घंटा है ना, तो 36 इंटू पांच बटे अठारह, मतलब ये दो गुना दस, ये हो गया 800, एक्स बराबर 800 माइनस तीन सौ साठ which is equal to चालीस, चार सौ चालीस। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर, समझ गए क्वेश्चन। इसमें दो को कंपैरिजन करना था। ये नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एक वस्तु की कीमत 25% घट जाती है, मूल्य कीमत को बनाने, बनाए रखने के लिए, मूल कीमत को बनाए रखने के लिए नई कीमत को कितने प्रतिशत बढ़ाना होगा? सबसे पहले लक्ष्य 100 का था, 25% घट गया तो हो गया 75, वापस, वापस आने के लिए 25 बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन किस पर? 75 पर, मल्टीप्लाई बाय 100, मतलब एक बटे तीन, इसका मतलब सौ बटे तीन। कौन सा ऑप्शन? सौ बटे तीन, ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। ए और बी किसी कार्य को 8 दिनों में कर सकते हैं, बी और सी उसी काम को जो है उसी को 12 दिनों में कर सकते हैं। यदि ए बी सी साथ में यह कार्य 6 दिनों में कर सकते हैं तो ए और सी इसका दुगना काम कितने दिनों में कर सकेंगे? ए और बी जो है कितने दिनों में? 8 दिनों में कर सकते हैं। बी और सी उसी काम को 12 दिनों में कर सकता है और तीनों मिलकर एक साथ इसी काम को 6 दिनों में कर सकते हैं। Let's say 24 is the LCM, 24 कार्य है तो इसकी एफिशिएंसी क्या हो गई? आठ अक्के आठ दुगने सोलह, तीन अट्ठा चौबीस, दो और चार छक्के चौबीस। ठीक है, अब जरा गौर से देखना, अब जरा गौर से देखना, ठीक है। यहां पर <clears throat> यहां पर A plus B plus C, A plus B plus C कितना है? 4 है। कितना है? 4 है। ठीक है, अब देखो B और C कितना है? 2 है। इसकी जगह अगर मैं 2 रख दूं, 2 घट गया तो A की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 2। एफिशिएंसी A की 2। यहां C का पूछा है, ठीक है, तो ए बी अगर मैं इससे घटा दूं, ए बी अगर घटा दूं जो कि है 3, तो क्या हो जाएगा बताओ जरा मुझे? C कितना आ जाएगा? 1। C कितना आ जाएगा? 1। तो बोला है दुगना काम, मैंने कितना लिया था? 24 काम लिया था, उसका दुगना कर दूं तो 48। कौन कौन करेगा? ए और सी करेगा, दोनों मिलकर, मतलब बटे 3, तो कितना आ गया?
कौन सा ऑप्शन? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। रचना ने 10% साधारण वार्षिक ब्याज के दर से 40,000 उधार लिए। ठीक एक वर्ष बाद उसने अपने मित्र को उसी दिन यह धनराशि उसी ब्याज पर लेकिन वार्षिक चक्रवृद्धि पर उधार दी। ठीक है, तीसरे वर्ष के अंत में यह कितना लाभ या हानि प्राप्त करेगी? अब देखो जरा, <clears throat> उसने क्या किया, 40,000 का उधार दिया। कितने का उधार दिया? 40,000 का उधार लिया। अब बोल रहा है 10% के साधारण ब्याज पर, कितने परसेंट के रेट पर? 10% के सिंपल इंटरेस्ट पर, एसआई पर, 10% के एसआई पर। तो आप मुझे एक बात बताओ, कितने कहानी तक की कहानी है? 3 वर्षों तक की कहानी है। 3 वर्ष के अंत में, 3 वर्ष के अंत में मतलब <clears throat> 10 की ये हो गई 3, मतलब 30 की वैल्यू कितनी हो गई? 12,000। कितनी हो गई? 12,000। अब मुझे एक बात बताओ, ठीक एक वर्ष बाद, मतलब एक वर्ष बीतने के बाद, तो बचे कितने वर्ष हैं? 2 वर्ष हैं। 2 वर्ष में 2 ईयर का केस, 2 ईयर का केस, 10% का रेट, 10% रेट, और ये क्या है, लेकिन चक्रवर्ती ब्याज है, कंपाउंड इंटरेस्ट है। देखो ना, चक्रवर्ती ब्याज पर उधार दिया दोस्त को, मतलब 10 और 10 कितना होता है सीआई में? 21 होता है। मतलब 40,000 का 21% मतलब 20% कितना हो जाएगा? 8,000 और एक सौ च-, आठ हजार चार सौ। अब देखो तो दोनों में डिफरेंस कितना आ रहा है, दोनों में डिफरेंस आ रहा है 3600 का। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। एक मंदिर में क्रमशः 12, 16, 24 और 36 मिनट के अंतराल पर 4 घंटियां बजती हैं। यदि उन्हें 6 बजे से निरंतर अंतराल पर बजना शुरू किया जाए तब वह दोबारा कब एक साथ बजेंगी? ठीक है, देखो 12, 16, 24 और 36, ठीक है, तो इनका क-, क्या कर लिया जाए, एलसीएम कर लिया जाए। हम्म, तो यहां देखो, यहां जो है, अ, नाइन इंटू, अच्छा एक काम करते हैं, इसका 4 गुना अगर करूं, छत्तीस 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 चार है ना, बहत्तर बहत्तर एक सौ चवालीस जाएगा क्या? हम्म, जाएगा, हाँ जाएगा, सोलह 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 नौ बार में, ठीक है चला जाएगा, और बारह तो जाएगा स्क्वायर, हाँ हो गया। तो एलसीएम कितना आ गया? 144। 144 मतलब, अ, 2 घंटे 2 आवर्स और 24 मिनट, मतलब 6 बजे प्लस 2 मतलब आठ बजकर चौबीस मिनट। कौन सा option number C. Next question आइए। राहिल के पास यात्रा की शुरुआत में वाहन में, वाहन के टैंक में इतना लीटर पेट्रोल था, यात्रा के अंत में केवल इतना ही लीटर पेट्रोल बच गया है ना, फ्यूल टैंक में बचा था। यात्रा के दौरान पेट्रोल की अर्भिक आरंभिक मात्रा का कितना भाग उपयोग किया गया? आरंभिक मात्रा का मतलब पंद्रह पूर्ण पांच बटे अठारह, पांच बटे आठ लीटर पेट्रोल था और यात्रा के बाद कितना बचा? तीन पूर्ण वन बाई एट लीटर। अब पूछा है आरंभिक मात्रा का कितना उपयोग हुआ, इसका मतलब fifteen five by eight minus three one by eight इतना उसने कंज्यूम किया, divided by five fifteen five by eight, ठीक है। Are you getting guys? Okay, यहां देख लेते हैं कितना, एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटे आठ माइनस पच्चीस बटे आठ डिवाइडेड बाई एक सौ पच्चीस बटे आठ, तो कितना हो गया देखो तो सौ बटे आठ डिवाइडेड बाई एक सौ पच्चीस बटे आठ, आठ से आठ गया है ना, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एक सौ सौ बटे एक सौ पच्चीस मतलब चार बटे पांच, ठीक है। तो पांच, पांच भाग का चार भाग कंज्यूम कर लिया, ठीक है। चलिए ये हो गए 25 क्वेश्चंस, ठीक है। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, कोई भी इशू कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलेगा, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a nice day.